सबसे पहले आप सबो को मेरा दिल से परनाम सर मैं बच्पन में बहुत ही बदमास था इसी कारण मेरी मा मुझे हमेशा डाटा करती थी और मेरी मा मुझे प्यार भी बहुत करती थी आज से ठीक पांस साल पहले की बात है किसी बात को लेकर मा से मेरी लडाई हो गई और मा मुझे मारने के लिए दोड़ी और मैं घर छोर कर भाग गया मैं बहुत गुसे में था मैंने उसी समय ठान लिया कि घर मैं वापस कभी नहीं आऊँगा तिन-चार दिन तक मैं भूके प्यासे इधर से उधर भटकते रहा फिर एक दिन मैं ट्रेन पर चर गया और मुझे यह पता नहीं था कि यह ट्रेन कहां तक जाएगी एक दो दिन ट्रेन में सफर करने के बाद मेरी भूक से हालत खराब हो गई फिर मैं अपने भूक मिटाने के लिए ट्रेन में गाना गाने लगा और कुछ लोगों ने मुझे पैसे दिये और उसी पैसे से मैंने कुछ खड़ित कर खाए ट्रेन में मुझे एक लड़का मिला था और उसने मुझे बताया था कि तुम्हारी आवाज बहुत अच्छी है अगर तुम गाओगे तो लोग तुमें सुनेंगे और तुम बहुत आगे जाओगे उस लड़के का बात सुनकर मेरे अंदर गणा गाने का एक जुनून सा चा गया और मैं दिन रात एक करके गणा गाने का रियास करने लगा कुछ साल मेहनत करने की बात मेरी आवाज बहुत अच्छी हो गई लोग मेरी आवाज को बहुत ही पसंद करने लगे और मुझे साधियां और पार्टी और इस्टेट्सों में ओफर आने लगा गाने के लिए मैंने गनागा कर बहुत ही पैसा कमाया और मैंने दो-तिन जगा फलेट लिया अलग-अलग सहरों में मेरे पास पांच-छे गाड़ियों का कलक्सन था और एक अच्छी गलफ्रेंड भी मिल गई थी मेरी जिन्दगी में किसी भी चीज की कमी नहीं थी फिर भी मुझे एक कमी हमेशा खलती थी वो कमी थी मेरी माँ भले ही आज मैं 56 परकार का खाना खाता हूँ पर मुझे मेरी मा की हाथ का रोटी और सबजी अभी भी याद आता है भले ही इंसान कितना भी बरा क्यों ना हो जाए मा के सामने हमेशा च्वटा ही रहता है मा से बरकर इस दुनिया में कुछ भी नहीं और मैं आज मा के लिए गणा चाहता हूँ तयार हो आप जी मैं तयार है ठीक है चलिए मा की बहता पानी मा की कहे कहानी मा का नाम सदा रहता है बाकी सब कुछ पानी हुँ मा की मंतिर माहि मंदिर माहि पूँचा मां से पर के कोई न तूजा माहि मंदिर माहि पूचा मां से पढ़के कोई लदो जा माही मन्दिल मां के पुन से जगत बना है इशर को भी मान जना है मां मता का एक कलश है जीवन जोते हैं अमरे द्रस है क्या अंबर और क्या ये धर्टी मां की दूल ना हो नहीं सकती युक उते हैं युक जाते हैं मां की का था तोहराते हैं बड़े बड़े यार्टी कहपे हैं मां का रुत्वा सबसे पुचा मां ही मंदिर मां ही पुचा मां से बड़े के कोई न तूजा मां ही मंदिर मिटी हो गई मां की का भख रहा है फिर भी साया कर धूप में सोच रही है लाल पर अपने कर दूचाया शूल बनी है मां की विवश्टा व्यादुल है सुझे नारसुता शूल बनी है मां की विवश्टा व्यादुल है सुझे नारसुता सरद बहुत है कहना सुनना कठी ने बड़ा है मां बनना माही मंदिर माही पूजा मां से बढ़ के कोई ना तूजा माही मंदिर जनम जनम की महा दुख्यारी करने हैं तो शुश्य हारी भाई बावरी उलज गई है बच्चे का सुक भूड रही है भूग से मुन्ना तरप रहा है मन का धी रहे तोटे गया है आचन में है दूद की नदिया और आखों में नीर भरा है सब को सहारा तेने बादी कौन बने अब तेरा सहारा कौन बने अब तेरा सहारा कौन बने अब तेरा सहारा माही मंतिर माही पूचा मासे पढ़े कोई ना तूचा रबता जोगी पहता पानी माची तहे कहानी माका नाम सदारे का है बाद की समच फानी कि लोगी पानी